हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं INFORMATIONALCLASSES। आज हम लोग इसमें बात करने वाले हैं स्टेट का जो एग्जाम होने वाला है उसी से अपडेट जो आया हुआ है उसी को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो ऑफिशियल लेटर आया है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, फिर आयु सीमा में जो छूट मिली है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, और दोबारा जो आवेदन होने वाले उसकी तिथि के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। और आपको बता दें फिर हम लोग डिस्कस करेंगे पहले कितने आवेदन आए थे और अब मिलाकर कितने हो जाएंगे, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि छठे चरण के बहाली हो जाने के बाद और जो सत्ताईस सैंतीस हज़ार जो बहाली होने वाली है उसमें से कितने पद बचने की आशंका है, क्योंकि इसी के लिए तो स्टेट हो रहा है, तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और परीक्षा कब तक होने की संभावना है, हालांकि कुछ लोग तिथि भी बतला रहे हैं तो आपको बतलाएंगे वो कौन सी तिथि लोग बतला रहे हैं। उसके बाद हम लोग यहाँ प्रारंभिक शिक्षक जो बहाली चल रही है उसकी मेधा सूची के बारे में जानकारी देंगे, ऐसे आपको मालूम ही होगा। और उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे तैयारी करें कि 120 प्लस आपका आ जाए 150 में, और syllabus कैसा रहेगा, क्या चेंज होगा कि वही 2011 या 12 में पूछा गया था वही रहेगा। तो इन सभी बातों को डिस्कस करेंगे वन बाय वन करके, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। और अंतिम वाला जो ये दोनों पॉइंट है आप ज़रूर देखेंगे, क्योंकि इसी से आपको हो सकता है मेरी बात अगर पसंद आए तो आपका नंबर बढ़ सकता है और आपको नौकरी मिल सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो ज़रूर देखिएगा, अंत तक ज़रूर देखने की कोशिश ज़रूर करिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखते हैं आज का ऑफिशियल जो लेटर आया हुआ है। पहले पुराना वाला ही ऑफिशियल लेटर देखेंगे, उसके बाद आज जो आया है उसको भी देख लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो ऑफिशियल लेटर आया था जिसमें बोला गया था, आप, आप यहाँ देख सकते हैं। मैं आपको पूरा पढ़कर नहीं बतलाऊंगा क्योंकि आपका समय नष्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए विषय में लिया गया था कि माध्यमिक उच्च माध्यमिक पर यानी शिक्षक पात्रता परीक्षा के संबंध में, और इसमें बोला गया था यानी पहले आपको मालूम था कि नहीं मिलेगा छूट यानी 10 वर्षों के लिए। फिर इस लेटर के माध्यम से यानी ऑफिशियल लेटर के माध्यम से बतलाया गया कि क्या होगा, 10 यानी वर्ष उम्र में अधिकतम उम्र में छूट दी जाएगी। इसके लिए क्या किया गया है, यहाँ नीचे दिया गया है कि अनुरोध है कि उक्त निर्णय आलोक के संशोधित विज्ञप्ति निर्गत कर संबंधित अभ्यर्थियों को आवेदन देने हेतु समुचित अवसर प्रदान किया जाए, यानी दोबारा से आवेदन करेंगे ये लोग जिनको भी छूट मिला है। तो अब इसका जो ऑफिशियल फिर से एक लेटर जारी हुआ है उसमें डेट बतलाया कि इससे इस दिन तक आप आवेदन कर सकते हैं और उसमें करेक्शन कर सकते हैं। और इसके आधार पर आपको यानी आपको बतला दें उसमें बतलाया जा रहा है कि जनवरी के इस तिथि को एग्जाम हो जाएगा, तो उसको भी हम बतलाएंगे कि किस तिथि को बोला जा रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरा जो ऑफिशियल लेटर है उसको भी हम लोग देख लेते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं दो, दूसरा लेटर भी आप देख सकते हैं और यहाँ पे दिया गया है इसके बारे में। और यहाँ पे दस वर्षों की जिनको छूट मिली है उनके बारे में ये डिस्कस किया गया है। और कंप्यूटर साइंस के विषय में प्रशिक्षण अनिवार्यता नहीं है, इसलिए इनको दस वर्ष की छूट नहीं मिलेगी। बाकी सबको आठ या अधिकतम वर्ष आठ वर्ष की छूट दी जाएगी। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे महत्वपूर्ण तिथि के बारे में डिस्कस किया गया, इसी को हम लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे परीक्षा ऑनलाइन भरने और शुल्क जमा करने की तिथि है, यानी 20 बारह 2019 से लेकर 23 बारह 2019 तक आप ये आवेदन कर सकते हैं। जिनको छूट मिला है, जिनका छूट गया है वो भी आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देख देख लीजिएगा। तो यानी यहाँ पे आप यानी क्या 20 दिसंबर से आप आवेदन करना चाहें तो कर सकते हैं। जिनका छूट गया है वो भी करेंगे और जिनको छूट मिला है वो भी। उसके बाद यहाँ पे आपको बतला दें, पासवर्ड यूजर आईडी आप ले लेंगे। उसमें कोई सुधार करना चाहते हैं तो 24 बारह से लेकर 25 बारह तक आप इसमें सुधार कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ही जल्द यानी इनका भी अप्लाई हो रहा है और बहुत ही जल्द एग्ज़ाम होने की संभावना है, क्योंकि ये दिसंबर में अगर ये फॉर्म फिलअप हो गया तो हो ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पे डेट भी निकल चुका है। तो हो सकता है कि आपका जनवरी में एग्ज़ाम होगा, तो आप तैयारी करना शुरू कर दें। चलिए आगे बढ़ेंगे और क्या कुछ आवेदन आए थे और कितने अभ्यर्थी अभी तक फॉर्म भर चुके हैं इनको छोड़कर, तो और कितने होंगे इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं न्यूज़पेपर में कि क्या दिया गया था इसके बारे में। तो यहाँ पे देख सकते हैं न्यूज़पेपर यानी दैनिक भास्कर में दिया गया था कि फरवरी में मैट्रिक इंटर एग्ज़ाम, उससे पहले करना होगा आयोजन, बोर्ड परीक्षा से पहले एसटीटी की चुनौती। यानी फरवरी में, और आपको बतला दें मैट्रिक इंटर का एग्ज़ाम होने वाला है, तो उससे पहले यानी आपका जनवरी में होगा एसटीटी और बहुत ही जल्द होने की संभावना है, क्योंकि जब ऑनलाइन हो जाएगा तो उसके बाद उसको एग्ज़ाम ही लेना हो रहेगा। तो इसमें कुछ आपको महत्वपूर्ण जानकारी दिए गए थे, उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पे स्पष्ट आप देख सकते हैं इस पेपर में दिया गया था कि जनवरी के अंत तक हो सकता है परीक्षा यानी एसटीटी, और दोबारा से आवेदन लिया जाएगा। तो आपको बतला दें कि अभी हम लोग डिस्कस किए थे कि यहाँ पे आवेदन भी लिया जाएगा 20 से 23 तारीख तक, यानी 20 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर तक, और आप 24 और 25 दिसंबर को आप करेक्शन उसमें कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया गया है, जो पहले आपको मालूम था कि 7 नवंबर को ये एग्ज़ाम होने वाला था, इसमें मिले थे अस्सी हज़ार आवेदन, यानी जिनको छूट नहीं मिला था उनको छोड़ कर दिया जाए, देखा जाए तो अस्सी हज़ार आवेदन आए थे और कितने सीट हैं लगभग में सैंतीस हज़ार के आसपास में।
और इसमें अस्सी हज़ार आवेदन आए थे। और यहाँ पे आपको एक और महत्वपूर्ण जानकारी दे दें, यहाँ पे आपको देख सकते हैं इस वाले भाग को आप देखेंगे यहाँ पे कि देखिए 2020 तक जो भी छुट्टी के बाद यानी स्कूलों में यानी 2950 पंचायत के स्कूलों में नौवीं की कक्षा को प्रारंभ करने के लिए हाई स्कूल में सैंतीस हज़ार पदों की बहाली लेनी है। छठे चरण के तहत इन पदों पर दस हज़ार से कम पदों पर ही बहाली होने की उम्मीद है। यानी जो छठा चरण चल रहा है तो सैंतीस हज़ार जो टोटल सीट है उसमें से दस हज़ार से ही भी कम सीट भरने की यानी संभावना है। तो बहाली होती भी है तो दस हज़ार से कम ही भरेंगे सीट, तो जो बच जाएंगे सीट उसी के लिए ये स्टेट कराया जा रहा है। आप इस बात को ध्यान में रखेंगे। अब इस बात को ध्यान में रखते हुए आप तैयारी करना शुरू करेंगे कि अब देखिए कंपटीशन टफ हो जाएगा। पहले से अस्सी हज़ार लोग हैं और बीस से तीस चालीस हज़ार जरूर बढ़ेंगे, तो एक लाख से प्लस ही आपका जाएगा आवेदन। और इसमें से मेरिट बेसिस पे बोला गया है कि मेरिट बेसिस पे ही आपका यानी होगा। यानी स्टेट में अगर 150 का मार्क्स का एग्जाम हो रहा है, जितना आपका हाईएस्ट आता है उससे यानी सबसे हाईएस्ट वालों को पहले लिया जाएगा, उसके बाद में यानी रिजल्ट होगा। तो जितना सीट बचेगा उतना ही आपको रिजल्ट दिया जाएगा। सैंतीस हज़ार में जितना सीट बच जाता है छठे चरण के बहाली से के बाद, तो उसी उतना ही रिजल्ट दिया जाएगा स्टेट के एग्जाम होने के बाद। तो आप यहाँ देख सकते हैं। और ये भी बतलाया जा रहा है कि विधान यानी चुनाव से पहले यानी आपको जो सत्र शुरू होने वाला है 2020 में, उसमें यानी ये बहाल कर देने हैं शिक्षक। तो यहाँ पे देख सकते हैं और आपको बतला दें। अब चलिए, बहुत लोग बतला रहे हैं डेट की एग्ज़ाम कब होने वाला है, तो उसका भी तिथि बतला रहे हैं, क्या सत्य है, लेकिन उस वो ऑफिशियल नहीं है, मैंने देखा है तो वहाँ से उसको भी मैं बतलाता हूँ कि किस तारीख को लोग बोल रहे हैं कि एग्ज़ाम होने की संभावना है। तो चलिए दिखा देता हूँ वो भी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और यहाँ पे दिया गया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति माध्यमिक शिक्षक पात्रता स्थगित कर दिया गया था। बता दें कि पहले परीक्षा सात नवंबर को आयोजित की जाने वाली थी, इस बार बदलाव हो गया है और जो भी कारण था पटना हाईकोर्ट ने इससे नोटिस दिया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी आवेदन होने के बाद यानी आपको 20 दिसंबर से 23 दिसंबर तक आवेदन हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पहले से ही इसमें मार्किंग किया गया है कि 19 जनवरी 2020 को एग्ज़ाम होने की। ये देखिए ऑफिशियल नहीं है, मैं आपको बतलाता हूँ, लेकिन हो सकता है क्योंकि जनवरी के अंत में बोला जा रहा है और अभी यानी दिसंबर में ही आवेदन और करेक्शन भी करा लेते हैं, तो हो सकता है 19-20 जनवरी या 25 जनवरी तक आपका ये एग्ज़ाम हो जाए। लेकिन देखिए यहाँ पे ऑफिशियल नहीं है, लेकिन ये न्यूज़पेपर का ही कटिंग है, तो यहाँ पे 19 जनवरी 2020 को बोला जा रहा है। मैं ऑफिशियल नहीं बतला रहा हूँ, लेकिन बताया जाए, हो सकता है ये भी सही हो सकता है आगे चलकर। तो ये है डेट बतलाया जाए और आप निश्चित हो जाए कि अब आपका जनवरी में एग्ज़ाम हो सकता है और आप तैयारी करना शुरू कर दें। आपको कैसे तैयारी करना है चलिए मैं आपको वो भी बतला देता हूँ। syllabus के बारे में भी बतला देता हूँ कि क्या रहेगा, कुछ नहीं नया बदलाव होगा तो क्या बदलाव हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं।
चलिए उससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जो प्रारंभिक शिक्षक यानी एक कक्षा एक से आठ के लिए बहाली चल रही है, उसका भी मेधा सूची यानी प्रोविजनल मेधा सूची जारी हो चुका है, बहुत सारे ज़िले ने जारी कर दिया है। तो अगर आप उसमें भी बहाली में भाग लिए हैं तो कोई बात नहीं, आप उसमें भी भाग ले सकते हैं, लेकिन आपकी जो तैयारी है वो एसटीटी की, उसमें कोई कमी नहीं आनी चाहिए। मैं आपको बतला देता हूँ। तो देखिए, आपको कम से कम 120 प्लस के लक्ष्य को रखना है और उसी के हिसाब से तैयारी करना है। आपको बतला दें, आपको मालूम भी होगा कि पार्ट इसमें ए होता है और बी होता है। अब आपको तैयारी कैसे करना है मैं अब आपको बतला देता हूँ। तो पार्ट ए में 50 नंबर का सवाल पूछा जाता है, आपको मालूम भी होगा, मैंने वीडियो भी बनाया था इस पर और बहुत सारे मॉडल पेपर भी हम लोग बना रहे हैं, आप देखे भी होंगे, हो सकता है देखे होंगे। तो पार्ट ए में तो ये रीजनिंग और टीचिंग एप्टीट्यूड रहेंगे। इसमें अगर चेंजेज होंगे तो क्या हो सकते हैं, करेंट अफेयर्स पूछे जा सकते हैं या बिहार से संबंधित पूछे जा सकते हैं, और रीजनिंग और मैथ के सवाल या विज्ञान के सवाल बढ़ाए जा सकते हैं। पिछले बार बहुत कम पूछे गए हैं, तो ये चेंजेज होने की संभावना है, लेकिन ये ऑफिशियल तरीके से नहीं होगा। आपको बतला दें syllabus की बात वही है, तो यही चेंजेज होंगे और syllabus 2012 का ही या 11 का ही फॉलो किया जाएगा, क्योंकि इतना जल्द syllabus तैयार नहीं है कि आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप विश्वास रखें कि उसी के आधार पे होगा, चेंजेज होगा तो करेंट अफेयर्स और बिहार से जो भी महत्वपूर्ण यानी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो आप जान लीजिएगा। हालांकि इस पे भी वीडियो जल्द ही आपको मिलने वाला है हमारे चैनल के माध्यम से। आपको आपको करना क्या है, तैयारी कैसे करना है, तो पार्ट ए के लिए आप आधा घंटा या एक घंटा समय देंगे केवल पार्ट ए पे। उसके बाद आपका बचता है सौ नंबर का आपका विषय, जिस विषय का आप शिक्षक बनना चाहते हैं, तो ये आप लैंग्वेज सब्जेक्ट हैं तो आपका उसमें ग्रामर प्लस आपका बुक रहेगा। तो ग्रामर पे आप एक मान लीजिए पार्ट ए बी हो गया और ए सी हो गया मान लीजिए, हालांकि पार्ट ए और बी ही होता है। तो एक तो ए डिस्कस कर लिए हम लोग, आपको डिस्कस करना है आधा घंटा से एक घंटा डेली पढ़ना है आपको, एक दिन भी अब एब्सेंट नहीं करना है। उसके बाद अगर लैंग्वेज सब्जेक्ट है तो उसमें ग्रामर और कंटेंट रहेंगे, तो आपको ग्रामर भी पढ़ना है एक से आधे घंटा डेली। फिर आपको कंटेंट भी पढ़ना है आपको एक से आधे घंटे, यानी मान लीजिए अगर आपके पास ज़्यादा समय नहीं है तो आधे आधे घंटे तीनों, एक तो पार्ट ए यानी रीजनिंग और टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ेंगे, उसके बाद अगर लैंग्वेज सब्जेक्ट तो ग्रामर पढ़ेंगे और या आप कंटेंट पढ़ेंगे। अगर आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट नहीं है या सोशल साइंस है या साइंस है या कोई और से, तो इसके साथ कॉम्बिनेशन होता है। साइंस में आपको अगर मान लीजिए मैथ का टीचर बनना चाहते हैं तो फिजिक्स और आपका मैथ्स रहता है, तो दोनों हाफ हाफ पढ़ सकते हैं इनके बदले, और ये तो आपको सेम रहेगा, पार्ट ए तो सब में रहता है। तो ऐसे आप पढ़ सकते हैं और डेली पढ़ना है, किसी दिन आपको अब एब्सेंट नहीं करना है। अगर आप एब्सेंट करते हैं तो आप हो सकता है कम मार्क्स आए तो आपका मतलब कुछ भी हो सकता है आपके साथ। तो ये बात आप ध्यान में रखेंगे और आप डिवाइड कर लें ग्रामर पार्ट, अगर लैंग्वेज से है तो ग्रामर पार्ट, कंटेंट पार्ट और रीजनिंग रीजनिंग और टीचिंग एप्टीट्यूड को। अगर आपके साथ कोई कॉम्बिनेशन बैठ रहा है या साइंस और सोशल साइंस में, तो उस सब्जेक्ट को भी आप डिवाइड करके तीनों को आप डेली पढ़ेंगे और डे पढ़ेंगे, डे बाय डे रिवीजन करेंगे और आप टेंशन न लें कि आप अभी तक घोषित नहीं हुआ एग्ज़ाम की तिथि, तो इस पर आप ना जाए, आप तैयारी करें और आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। अगर बाई चांस syllabus चेंज भी होता है तो मैं आपको बताने की कोशिश ज़रूर करूंगा और उस पर जो नया syllabus हो सकता है अगर चेंज हो, ऐसा नहीं होने की चम यानी संभावना है, नहीं होगा, चांसेस कम है कि हो, तो अगर होता भी है तो उस पर भी हम लोग मॉडल पेपर तैयार कर देंगे तुरंत और आपको प्रोवाइड करा देंगे। लेकिन ऐसा नहीं है, 99% चांसेस है कि पुराने वाले syllabus पे ही एग्ज़ाम होगा। तो ये थी जानकारी। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और कुछ कहना चाहते हैं या पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स पे आप बतला सकते हैं, आप पूछ सकते हैं। चलिए, आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।